hello दोस्तों स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे चैनल सदगुरु हेल्प एजुकेशन में। आज हम लोग फिर BA first year bhugol vishay के भाग 2 के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को लेट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। पहला हेडिंग है कायांतरित शैलों की विशेषताएं, जिसमें पहला है कायांतरित शैलों में शिष्ट, नाइस तथा स्लेट शैलें संलग्नित होती है। दूसरा है परिवर्तित चट्टानें खनिज पर्वतों में व्यवस्थित रूप से विद्यमान होते हैं। तीसरा, इन शैलों पर अपरदन का प्रभाव कम पड़ता है क्योंकि ये अरंध्र तथा कठोर होती हैं। चौथा है कायांतरित शैलें रवेदार होती हैं। संगमरमर एवं क्वार्टजाइट दानेदार कायांतरित शैलों के प्रमुख उदाहरण हैं। अगला हेडिंग है अवसादी शैल की विशेषताएं। पहला, अवसादी शैलों में जीवाश्म तथा वनस्पति अवशेष पाए जाते हैं। दूसरा है ये चट्टानें स्तरित होती हैं क्योंकि इनका निक्षेप परतों में होता है। दो परतों को विभाजित करने वाला तल संस्तरण तल कहलाता है। तीसरा, परतदार चट्टानें प्रवेश्य या सरंध्री होती हैं क्योंकि इनका निर्माण छोटे तथा बड़े कणों के सम्मिश्रण से होता है, अतः इनमें जल सरलता से प्रवेश कर जाता है। चौथा है कोमल अवसादी शैलों में संपीड़न द्वारा हल्के मोड़ उत्पन्न हो जाते हैं। यही कारण है कि परतदार चट्टानें सामान्यतः क्षैतिज अवस्था में बहुत कम पाई जाती है। पांचवा, सिलिका युक्त बलुआ पत्थर के अतिरिक्त अन्य समस्त अवसादी शैलों का भौतिक एवं रासायनिक अपक्षय सीमेंटित पदार्थों के टूट जाने के पश्चात सरलतापूर्वक हो जाता है। अगला हेडिंग है।
आग्नेय चट्टान की विशेषताएं। पहला, यह शैलें परत रहित होती है। दूसरा, ये शैलें अत्यधिक टिकाऊ होती है। तीसरा है, इन शैलों पर अपरदन क्रिया कम हो पाती है। चौथा है, आग्नेय शैलें अत्यधिक सघन तथा संगठित होती है। पांचवा, ये अधिक कठोर होती है, अतः इनको काटना कठिन होता है। छठा है, इन शैलों में रवे पाए जाते हैं, किंतु रवों का आकार भिन्न भिन्न होता है। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। भूगोल विषय में फर्स्ट पार्ट अपलोड कर दिया गया है। आज ये सेकेंड पार्ट के बारे में हम लोग पढ़े हैं, तो इसको जल्द से जल्द देखिए। धन्यवाद।